नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से न्यू संदेश यूट्यूब चैनल में आज की वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है इसलिए वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर दखियेगा क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि कोई लड़की आपको पसंद करती है या नहीं कैसे पता करें अगर आप एक स्थ्री से प्यार करते हैं लेकिन आपको डर लगता है उससे बात करने में आप सोचते हैं कि हम उसको बोलेगे तो वह क्या सोचेगी अगर वह स्थ्री आपके साथ होते हुए हस्ती है समय समय पर संपर्क में रहती है समझाने की कोशिश करती है तो ये संकेत होते हैं कि वह आप से प्यार करती है दूसरी चीज ये भी हो सकती है स्थ्री के शब्दों का महत्व समझना जी हां अपने बिलकुल सही सुना कुछ स्त्रियां सीधे सीधे प्यार का इजहार नहीं करती लेकिन वे अपने बोलने के स्वर में उनके प्रति सम्मान, प्रेम, स्नेह, सुझाए हुए मुद्धों पर प्रतिक्रिया संबंधों, मामलों, समस्याओं, समस्त मामलों में प्रेम को प्रकट करती है। ऐसा स्त्री जब करती है, जब वह किसी से बहुत प्रेम करती है। टिप नंबर टू, स्त्री के प्रतिसंकेतों का महत्यो समझना। स्त्री के प्रतिसंकेतों को समझने में हमें सक्षम होना चाहिए। कुल मिलाकर स्त्री के प्रति संकेतों को समझना, स्त्रियों के शब्दों का महत्यों समझना, स्त्रियों की भावनाओं को समझना, ये सभी हमें पता करने में मदद करेंगे कि स्त्री हमसे प्यार करती है या नहीं? जब एक स्त्री एक पुरुष को पसंद करती है तो वह कुछ संकेत और इशारे दे सकती है वह अक्सर आपकी ओर देखेगी और मुस्कुरागी वह आपसे बात करने में रुची दिखाएगी आपकी बातों को ध्यान से सुनेगी और जवाब देगी हलके से छूने या आपके पास आने का प्रयास करेगी आपके साथ अधिक समय बिताना चाहेगी और आपके साथ समय बिताने के लिए योजना बनाएगी अगर कोई स्त्री आपकी तरफ आकरशित है तो वह अक्सर आपको देख कर मुस्कुराएगी तो जरूर अगर कोई स्त्री आपकी तरफ आकर्शित है, तो वह आपको गर्दन तिर्ची करके बार-बार चुपके से देखने की कोशिश करती है ऐसी स्त्रियां, जिनके दिल में आपके लिए फीलिंग्स होती है, वो अकसर आपको चुपके से देखती है लेकिन जैसे ही आप उन्हें देखने लगते हैं, तो वह अपनी नजर दूसरी तरफ फेर लेती है कई बार ऐसा भी होता है कि वह आपसे नजर मिलाती है और मिलाती रहती है वह आपसे नजर भी मिलाती और नजर चुराती भी है ऐसी स्त्रियां अक्सर आपको देखते हुए अपने बालों में उंगलियां फेरने लगती है अब ये तो वही बता सकती है कि वो ऐसा क्यों करती है लेकिन ये बात साफ है कि वह स्त्री आपकी तरफ आकरशित है वो अक्सर आपसे बात करते वक्त आपकी किसी भी बात पर बिना किसी कारण के ही हंस देती है ये भी आपके लिए एक खास संकेत होता है कि वह स्त्री तुम्हें पसंद करती हूँ आपके हर एक बेकार से जोक पर भी कोई नहीं हसेगा लेकिन वो जरूर हसेगी अगर स्त्री आपकी तरफ आकरशित है तो वह आपसे बात करने के लिए छोटे-छोटे बहाने खोजती है क्योंकि उसे आपसे बात करना है आपको यह जताना है कि वह आपको चाहती है वह आपसे अपनी बात शेयर करेगी फिर चाहे वह कोई छोटी सी मामूली बात हो या फिर कोई गंभीर और बड़ी बात हो आप से उस बारे में बात जरूर करेगी अब सबसे आखिरी और मुख्य बात आप सभी पुरुशों के लिए यही कि यह सब सिर्फ एक स्त्री का मजाग भी हो सकता है क्या पता वो आपके साथ सिर्फ फ्लर्ट कर रही हो? क्योंकि आकर्शित होने का ये मतलब भी नहीं होता कि वह आपसे महबबत करती हो लेकिन आकर्शन की वजह से इसकी संभावना बहुत ज्यादा होती है कि वह आपसे महबबत करती है वह हमेशा आपके साथ समय बिताने की योजना बनाती है वह आपके लिए अच्छा दिखने का प्रयास करती है वह हर मौके को बेहत खास बनाती है उसे कुछ भी करना होगा तो तुम्हें बताएंगे और तुम्हारी सलाह मांगेगी उसके साथ क्या क्या हुआ वो सब बताएंगे उसे क्या पसंद है या नहीं वो सारी बातें आपसे शेयर करेगी अगर कोई स्थ्री आपसे सच्चा प्यार करती है तो आप देखेंगे कि वह बार-बार आपकी आँखों में आँखें डाल रही होगी आप पाएंगे कि वह बार-बार आपको नोटिस कर रही है और कई बार आपकी तरफ देख रही है यह उन संकेतों में से एक है जो बताते हैं कि स्त्री आपकी तरफ आकरशित है और आपके साथ रहना चाहती है स्त्री आपको पसंद करती है तो वह अपना चेहरा आपकी तरफ रखेगी अगर कोई स्त्री सीधे तोर पर आपके सामने की तरफ अपनी बॉडी करके बात करती है तो इसका मतलब है कि आपसे बात करने में कनफर्टेबल है यदि वो थोड़ी सी शर्मीली है और हाथ या पैर अपने में समेटे हुए बैठी है या खड़ी है तो वह आपसे बात करने में शर्मीली या घबराई हुई हो सकती है या वह केवल ये मैसेज देने के लिए ऐसा कर रही है कि उसे आप में कोई इंट्रेस्ट नहीं है जब वह अपने पैरों को क्रॉस करके बैठी हो तो उसके पैरों को देखे यदि उसके पैर आपकी तरफ है तो इसका मतलब ये हो सकता है कि वह आपको पसंद करती है और आपके करीब आना चाहती है याद रखें, एक स्त्री आपके करीब खड़ी होगी और उसकी body language भी relax होगी अगर वह आपके आसपास सहज महसूस करती है, तो वह आपके साथ बिलकुल relax फील करें और यह इस चीज का संकेत है कि वह आपको पसंद करने लगी है और आपके साथ अपना समय बिताना चाहती है अगर कोई स्त्री आपके साथ relax फील करती है, तो आप उससे अपने दिल की बात भी कर सकते हैं